राजधानी राची में प्रिश्वार्ता कर उप मेयर विजेवर घिये ने सरकार को धन्यवाद ग्यापन किया क्योंकि उनके द्वारा उठाए गए बातों पे सरकार ने अमल किया और चोटे और मंजेलो उद्योग पतियों के ब्याद 6 माह के माफ किये साथ ही राजधा सरकार को भी धन्यवाद ग्यापन किया कि उन्होंने रोट टैक्स और बिजली के फिक्स चार्जेज माफ किये हैं जिससे गरीबों को काफी उत्यान होगा और इससे सहायता होगी को ध्यान होगा कि 26 माई 2020 तो मैंने एक पत्र प्रधान मंत्री के नाम से लिखा था परोना काल में जिस तरह से लॉक्डाउन हुआ लॉक्डाउन के बाद अर्थ व्यवस्ता चर्मराई और सबसे जादा अगर किसी को कोई वर्ग अगर एफेक्टेट हुआ तो वो था निम लिखान मंत्री जी को पत्र दिया था कि आपके माध्यम से पूरे देश में जहां भी ऐसे लोग जो छोटे रिन बैंकों से लिये हैं उन रिनो रिन के जो ब्याज होते हैं उस ब्याज को तीन महने के लिए माफ कर दिया यह माफ बहुत पैसे का नहीं होगा लेकिन इसे आम लोगों को एक रहत होगा कि वो कम से कम अगर नहीं चुका पा रहे हैं तो उनको ब्याज पर ब्याज नहीं लगेगा और मुझे आज कहते वे हर्स हो रहा है कि वित्मंत्राले ने जो हमारे सुझाओ गये थे उस पर डिसकसन करते हुए और उससे भी बड़ा पैकेज पूर इस देश की सरकार ने की है और इसके लिए मैं अपने देश के मानने प्रधान मंत्री दरेंद्र मोधी जी के नितित्तों में जो सरकार चल रही है उनको बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपके माध्यम से करोडो करोडो बैपारी जो छोटे-छोटे लोन ल किया है और इस कोरोना महाकाल में ऐसे वैपारी अपने आपको उठा पाएंगे और आगे आने वाले दिनों में संगर्ष करते वे देश से कोरोना को परास्त भी करेंगे और अपने वैपार को बढ़ाने का काम भी करेंगे फुटपाथ बैपारियों को भी जो 10,000 रुपे का लोन देने का काम उन्होंने किया है वो भी मेरे द्वारा उठाया गया ताकि 25,000 रुपे तक का एक रासी फुटपाथ बैपारियों को उपलब्द हो जिससे कि वो अपने जो लॉकडाउन पीरियेट के नुक्साने उनको भापाई करता है अपने आगे के बैपार को चला सके तो उसमें कम से कम मलम लगाने का काम किया है राजे सरकार के माध्यम से पूरे राजे में जो फिक्स चार्ड़े बिजली में लगी थी, उस फिक्स चपरवर्ग एक बड़ा वर्ग जो पूरे राच्य में ट्रांस्पोर्ट का संचालन करता है उसको एक रहात होगी